हेलो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RupShree Ladies Tailor में। तो आज हम आपको बेबी अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग और stitching बताएंगे। तो देखिए, ये हमने कैंची, स्केल, इंची टेप, चौक और ये एक मीटर कपड़ा लिया है। तो आप भी इसी तरह से ले लीजिए। इसके बाद देखिए, हम कपड़े को पहले ओपन करेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसे पहले डबल तह में इस तरह बराबर से फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम इस तरह से फिर फोल्ड करेंगे। तो ये चार तह में कपड़ा हो गया है। इसके बाद हम इसे बराबर कर लेंगे, बराबर से कट करेंगे। अब यहाँ से हम मार्क करेंगे। देखिए, यहाँ से हम गले की चौड़ाई ढाई इंच रख रहे हैं, शोल्डर भी हम ढाई इंच रख रहे हैं। नीचे हम तीन इंच पे निशान लगा रहे हैं, इधर भी हम ढाई इंच पे निशान लगा रहे हैं। इस तरह से बॉक्स बनाएंगे। शोल्डर की गहराई हम इसमें चार इंच पे रख रहे हैं। यहाँ से हम एक इंच पे शोल्डर की गोलाई देंगे। गले पे हम हाफ इंच पे शोल्डर की गोलाई देंगे इस तरह। इसके बाद इसकी लंबाई हम दस इंच रख रहे हैं। इस तरह दस इंच निशान लगाने के बाद यहाँ से हम एक इंच कम करेंगे और यहाँ से इस तरह गोलाई में निशान लगाएंगे। इसी पे हम कटिंग कर देंगे। देखिए इस तरह से। चेस्ट हम आठ इंच रख रहे हैं। कमर की साइड हम सात इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरह हम मिलाएंगे दोनों निशान को। यहाँ से हम सवा इंच बढ़ा के ले रहे हैं मार्जिन। ऊपर से भी हम सवा इंच रखे हैं। इस तरह कट करेंगे। पीछे का भाग हम अलग करेंगे, आगे के भाग में हम गले की कटिंग करेंगे इस तरह से। देखिए, इसके बाद हम एक कपड़े को सीधा कर लेंगे। इस तरह से डबल फोल्ड में हम करेंगे, तिरछे में डबल फोल्ड करेंगे। इसके बाद एक फोल्ड और इस तरह करेंगे हम। देखिए, बराबर से आप चार तह में तिरछा इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। इसके बाद हम देखिए टॉप का कपड़ा लेंगे और इस तरह से रखेंगे बराबर से। इस तरह बराबर से रख के आपको इसी पे निशान लगा लेना है इस तरह से।
इसके बाद नीचे आपको जितनी लंबाई रखनी है उतना आप ले लीजिए। तो मैं बत्तीस इंच का frock बना रही हूँ। तो ऊपर हम नौ इंच, इंची टेप रख के फिर इस तरह से बत्तीस इंच पे निशान लगाएँगे। इसी तरह से हम ऊपर नौ इंच पे इंची टेप रखते हुए इस तरह गोलाई में पूरा निशान लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से। इस तरह निशान लगा के हमको इसी पे कटिंग करना है। ऊपर से भी हम कटिंग कर देंगे इसी तरह से। देखिए, इसके बाद इधर एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे हम कट कर देते हैं। इधर जॉइंट है तो इसे हम अलग करेंगे। देखिए हमारा बेबी अम्ब्रेला फ्रॉक का घेरा कटिंग हो गया है। अब हम इसकी बाहीं कट करेंगे। देखिए इस तरह से जो हमारा कपड़ा तिरछे में बचा था, इसी में हम डबल बाहीं करके लगाएँगे। तो पहले हम इसी में एक बाहीं कट कर लेते हैं। देखिए बाहीं की लंबाई हम तीन इंच रख रहे हैं। दूसरी साइड भी हम दो इंच पे इस तरह निशान लगाएँगे, इसे मिलाएँगे और इस तरह से कटिंग करेंगे। इसमें चार तह है बाही में तो इसमें दो बाही बन गया है। इसके बाद हम एक बाही और कटिंग करेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह फोल्ड करेंगे और इसी पे हम ये बाही रखेंगे और सेम इसी तरह से कटिंग करेंगे। एक बाही हमको बड़ा रखना है, एक छोटा रखना है। देखिए इस तरह से नीचे के भाग में हम बराबर रखेंगे, ऊपर की साइड हम एक बढ़ा के रखेंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से हम कटिंग कर लिए हैं। अब इसकी हम सिलाई करते हैं। तो देखिए हम मशीन पे आ गए हैं। तो सबसे पहले हम बाही की ही सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह से हम बाही लिए हैं। इस पे हम बीडिंग करेंगे। तो आप अगर बीडिंग आपके पास मशीन में नहीं है तो आप सीधा सीधा फोल्ड करके सिल दीजिए, डबल फोल्ड करके। देखिए हम इसमें पीको कर रहे हैं। इस तरह से आपको खींचते हुए सिलना है। सादे मशीन पे भी अगर आप सिलाई कर रहे हैं तो इस तरह से आप सादे सिलाई पे भी आपको खींचते हुए ही सिलना है, डबल फोल्ड करके। इसी तरह से हम चारों बाहीं को सिल लेते हैं।
इस तरह खींचते हुए आपको सिलना है। इससे अच्छा लुक आता है बाहें पे। तो देखिए इस तरह से हम चारों बाहें सिल लेते हैं। देखिए हमने चारों बाहें सिल लिया है। इसके बाद देखिए बीच से हम इस तरह रखेंगे, एक बड़ा भाग रखेंगे, एक छोटा, इस तरह बीच में रख के दोनों को एक में ही अटैच करेंगे। देखिए इस तरह से आपको एक छोटा और एक बड़ा बाहें रख के सिल लेना है पहले। इसी तरह से हम दूसरा बाहें भी सिलेंगे। देखिए हमने दोनों बाहें सिल लिया है। इसके बाद हम टॉप की सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने टॉप लिया है, पीछे का भाग है। इसे पहले हम बीच से बराबर करके कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से इसमें हम बटन लगाएँगे तो बटन की पट्टी कट करेंगे हम। गले की चौड़ाई हम ढाई इंच रख रहे हैं, लंबाई तीन इंच। और इस तरह से देखिए गोलाई करके कट करेंगे। देखिए हमारा ये बटन और कांच की पट्टी है। तो देखिए इस तरह से हम अटैच करेंगे। तो ये देखिए इस साइड हम बटन लगाएँगे तो बटन वाली पट्टी आपको तीन इंच की रखनी है। इस तरह नीचे रख के आपको सिलाई करना है। इसके बाद देखिए इस तरह आपको ऊपर की साइड डबल फोल्ड करके जहाँ पे हमने सिलाई किया है उसी के ऊपर फिर से आपको फोल्ड करके रख के उसी पे फिर सिलाई करना है इस तरह से। बटन की पट्टी हम सिल लिए हैं। इसके बाद हम कांच की पट्टी सिलेंगे। तो इस तरह देखिए ऊपर की साइड आपको कपड़ा रखना है और सिलाई करना है। इसके बाद हम एक दाब सिलाई लगाएँगे इस तरह से। अंदर की साइड डबल फोल्ड करके हम फिर से सिलेंगे। देखिए इस तरह। इसके बाद देखिए हमें इस तरह दोनों भाग को एक पे ही रखना है इस तरह और नीचे से सिलाई करना है। ऊपर से हम देखिए ऊपर तक हम तीन इंच पे इस तरह से एक पे ही रख के सिलेंगे।
इस तरह से सिलते हुए हम नीचे तक सिल लेंगे। देखिए इस तरह हमको यहाँ पे बटन लगाना है। इसके बाद हम शोल्डर अटैच करेंगे। देखिए इस तरह शोल्डर बराबर से रख के सिल लेना है। इस पर हम डबल सिलाई करेंगे। इसके बाद हम लॉक की सिलाई करेंगे। तो हमने शोल्डर सिल लिया है। देखिए इस तरह इसके बाद हम गले पे पैपिन लगाएंगे। इसी कपड़े से देखिए इस तरह हम तिरछा पट्टी कट करेंगे। दोनों पट्टी को हम एक में ही अटैच करेंगे। देखिए इस तरह से रख के। इसके बाद जहाँ से हमको बटन की पट्टी लगानी, लगाई है वहीं से हम इस तरह डबल फोल्ड में रखेंगे पैपिन को और इसी पे हम सिल देंगे। तो पैपिन को हल्का खींचते हुए आपको सिलना है। नीचे का कपड़ा बिल्कुल भी खींचना नहीं है, पैपिन का ही कपड़ा आपको खींचना है। इस तरह से खींचते हुए आप पूरा गोलाई में सिल लीजिए। देखिए हमने पूरा सिल लिया है। एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर दिए हैं। इसके बाद इधर से देखिए इस तरह फोल्ड करके आपको पैपिन बनाना है। इस तरह से पूरा पैपिन सिल लीजिए आप। देखिए हमने पूरा सिल लिया है। इसके बाद हम देखिए यहाँ पे इस तरह निशान लगाएंगे आगे के भाग पे। इसके बाद इधर बराबर से हम फोल्ड करेंगे, देखिए इस तरह से, और यहाँ पे प्रेस करेंगे तो देखिए दोनों साइड निशान पड़ गया है। तो इधर भी हम निशान इस तरह लगाएंगे और इसी पे हम लेस सिलेंगे। देखिए इस तरह से हमने लेस लिया है और इसी पे हम सिल देंगे इस तरह से रख के। इस पे हम डबल सिलाई करेंगे। दूसरी साइड निशान पे भी हम इसी तरह सिलेंगे। देखिए हमने दोनों साइड सिल लिया है। इसके बाद हम बाहीं सिलेंगे। बीच से हमको रखना है बाहीं को और इस तरह से सिलाई करना है।
दूसरी साइड से भी हम सिल लेंगे। सब डबल सिलाई करेंगे इस पर। देखिए इस तरह से एक बाएँ हमने सिल लिया है, दूसरा बाएँ भी हमें इसी तरह सिलना है। देखिए हमने दोनों बाहें सिल लिया है। इसके बाद हम जहाँ पे बाहें सिले हैं वहीं से बगल में देखिए इस तरह फिर से लेस अटैच करेंगे। इस पे भी हम डबल सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह से दूसरी साइड भी हम इसी तरह सिलेंगे। देखिए हमने दोनों साइड पे लेस सिल लिया है। इसके बाद देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे कपड़ा, यहाँ पे कट का निशान लगाएंगे। यहीं से हम नीचे का घेर अटैच करेंगे। तो देखिए घेर भी आपको इस तरह डबल फोल्ड करना है और बीच में कट का निशान लगाना है। यहीं से हम बीच से ही सिलाई शुरू करेंगे। इस तरह से हम दोनों साइड सिल लेंगे। इधर से भी हम सिल लेते हैं। इसके बाद हम इस पर डबल सिलाई करेंगे। इसके बाद लॉक की सिलाई करेंगे। देखिए एक साइड का हमने सिल लिया है। इसी तरह से हम दूसरी साइड का भी सिलेंगे। देखिए हमने दोनों साइड का सिल लिया है। इसके बाद हम साइड फिटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से पहले आप बराबर से एक कच्ची सिलाई कर लीजिए। इस तरह से आप पूरा नीचे तक सिल लीजिए।
इसी तरह से दूसरी साइड भी हमको सिलना है। देखिए हमने दोनों साइड का सिल लिया है। इसके बाद आपको चेस्ट मापना है, तो हम आठ इंच का चेस्ट रखना है हमको। तो देखिए यहाँ आठ इंच पे निशान लगाएंगे, कमर पे सात इंच का इस तरह निशान लगाएंगे और इस तरह तिरछा देखिए इस तरह से निशान लगाएंगे और frock को डबल फोल्ड करके इस तरह बराबर से प्रेस करेंगे। दोनों साइड निशान पड़ गया है, इस पे भी हम निशान लगा के सेम इसी पे दोनों साइड सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह से दूसरी साइड भी हम सिल लेते हैं। देखिए हमने दोनों साइड सिल लिया है इस तरह से। इसके बाद हम नीचे की साइड भी सिलेंगे, इधर भी हम पीको करेंगे। आप सादा सिलाई डबल फोल्ड करके खींचते हुए कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हम पूरा गोलाई में खींचते हुए पूरा सिलेंगे। देखिए हमने पूरा खींचते हुए सिल लिया है। इस तरह से देखिए पूरा। इसके बाद हम इसे सीधा कर लेते हैं। देखिए इस तरह से इसका लुक आया है। तो अब इसमें हम बीच में देखिए, बीच में हम बटन लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हम पहले निशान कर लेते हैं। इस तरह फोल्ड करके बराबर से माप के आपको बीच में इस तरह निशान लगाना है। देखिए हमने वाइट बटन लिया है चार। देखिए इस तरह से इसी पे हम अटैच करेंगे। इसे हमने खुद से ही बनाया है बटन को। इस तरह से हम इस पे सिल देंगे। चारों बटन हम इसी तरह अटैच करेंगे। देखिए हमने चारों बटन सिल लिया है। तो ये हमारा frock कंप्लीट हो गया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए इस तरह से। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.